हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो ग्रामीण उद्यमी संस्थान के बारे में ये वीडियो होने वाली है, जो उसकी वेबसाइट को लेके बहुत सारे क्वेश्चन हैं कि कब तक वेबसाइट खुलेगी और कैसे खुलेगी। तो इसमें कुछ क्वेश्चन लोगों ने पूछे हैं, तो सभी क्वेश्चन के जवाब दूँगा। तो इसमें सीरीज़ वाइज मैंने क्वेश्चन रखे हैं। सबसे पहले तो आपने जो आपको क्वेश्चन बता दिया, जो सेकंड क्वेश्चन है कि ये फेक है ये रियल है, बहुत सारे लोगों का कहना है अभी भी। और जो हमारे पास चौथा क्वेश्चन है वो है कि ये पैसे लेंगे, क्योंकि कहीं कमेंटों में देखा है कि कहीं लोगों के पास मेल आए हैं, तो उसको लेकर भी आप सभी को बताऊंगा। और ये कब तक ज्वाइनिंग दे देंगे, ये वाले जवाब आप सभी को मैं इसमें देने वाला हूँ। और इसमें बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन है कि बहुत सारे लोगों की कॉल आ रहे हैं कि इसके लिए आप अपनी जॉब छोड़ सकते हैं या नहीं। बहुत सारे लोग बाहर जॉब कर रहे हैं या उत्तराखंड में भी कर रहे हैं, तो बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन ये है कि हम अपनी जॉब छोड़े या ना छोड़े, ये जॉब सही रहेगी। और जो आठवां क्वेश्चन है, तो इसमें जो आठवां क्वेश्चन है कि ये जो पोस्टें निकली थी, ये तीन हज़ार से ज़्यादा पोस्टें निकली थी, तो ये फिर से कब निकलेंगी, तो इसके बारे में भी चर्चा करने वाले हैं। और जो अगला है कि जो जिनके नाम पेंडिंग में है उनके नाम कब तक आ जाएंगे, इसके भी बारे में बात करूंगा मैं। और जो नौवां क्वेश्चन है कि वेटिंग लिस्ट वालों के नाम कब आएंगे, अभी तो फ़िलहाल सवाल यही है कि इसकी जो वेबसाइट है कब तक खुलेगी। और जो दसवां क्वेश्चन है कि जो जीमेल पे मेल कर रहा था, जिन्होंने अपने जिनका पेंडिंग में दिखा रहा था, तो उन्होंने मेल करे थे या बहुत सारे लोगों ने मेल करे हैं जिनके नाम गलत हो गए या कुछ भी गलत हो गया, तो उनके रिप्लाई कब तक आएंगे, इसके भी बारे में बातचीत करेंगे। इस जो इसकी वेबसाइट के ऊपर आपका सवाल था कि इसकी वेबसाइट कब तक खुल जाएगी और क्यों नहीं खुली, तो इसका एक ही रीज़न है कि इकतीस तारीख तक तो इन्होंने कह रखा था और एक तारीख को शनिवार था, और जो इस जो ये संस्थान है ये दो दिन बंद रहता है, ऑफ रहता है, तो इसलिए इसकी वेबसाइट नहीं खुल रही है। और बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन है कि अब कैसे इसकी वेबसाइट खोले, तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आप कल दस बजे के बाद इसको ट्राई कर सकते हैं। आई होप कि दस बजे के बाद ये वेबसाइट आपकी खुल जाएगी। तो बाकी जो दूसरा क्वेश्चन था कि ये फेक है या रियल है, बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन अभी भी आ रहे हैं, जबकि इन्होंने रिजल्ट भी जारी कर दिया कि किस किस का सिलेक्शन हो गया है, और इनकी जो ट्रेनिंग है उसका भी मेल बहुत सारे लोगों के पास आया है कि आपको जल्दी इसके डॉक्यूमेंट्स प्राप्त होंगे और आपको काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। तो इसमें कहने के लिए कुछ नहीं बचा है कि ये फेक है या रियल है, ये बिल्कुल रियल है, क्योंकि अगर इनको फेक ही कुछ करना होता तो ये ज़रूर पैसे लेते कुछ, और फिर बाद में इनका जो रिजल्ट है वो बहुत लेट में देते या कुछ कारण की वजह से पीछे पीछे करते जाते। जैसे ग्रामीण रोजगार कार्यालय संस्थान की एक पोस्ट आई थी, उसमें आई थिंक साढ़े तीन सौ रुपये फीस ली गई थी और उसमें भी अभी एक साल से ऊपर हो चुका है, तो अभी उसका कोई रिजल्ट नहीं आया है। अभी रिजल्ट के लिए बता रहे हैं कि आएगा आएगा रिजल्ट। तो ऐसे प्रोसेस होते हैं जो ज़्यादातर फेक होती है। मैं फेक उसको भी नहीं कहता, लेकिन जो उसके बहाने हैं आप उसको देखकर बता सकते हैं। और जो अगला क्वेश्चन है कि ये पैसे तो नहीं लेगी, आई थिंक एक दो कमेंट आए थे यूट्यूब पे कि ये पैसे के लिए मेल आया है, तो आई थिंक मैं इसको तो गलत कहूँगा, क्योंकि जिनके भी अभी तक कमेंट आए हैं कि ये पैसे ले रहे हैं, हमारे पास मेल आया है कि आपको पैसे जमा करने हैं, तो मैंने उनसे बातचीत करी और कुछ लोगों से बातचीत करी, तो किसी ने भी अभी तक मेरे को मेल प्रोवाइड नहीं कराया है जिसमें ये लिखा गया है कि ग्रामीण उद्यमी संस्थान पैसे ले रहा है और उसका मेल ये है, वरना मैं आपको दिखा देता। अगर ऐसा कुछ भी आता तो मेरे ख्याल से कोई ना कोई मुझे मेल सेंड कर देता या कोई ना कोई ज़रूर इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाता। था कि आपकी ट्रेनिंग कब तक होगी, आई थिंक आपकी जो ट्रेनिंग है वो फरवरी तक हो जाएगी, क्योंकि इन्होंने कहा था कि जनवरी फर्स्ट वीक तक ये आपको काउंसलिंग के लिए बुलाएंगे और काउंसलिंग के लिए आपके घर लेटर आएगा कि कहाँ आपको काउंसलिंग के लिए आना है। तो ये इसका जवाब है कि फरवरी एंड तक आई थिंक आपकी ट्रेनिंग पूरी हो जाएगी और मार्च में आपको ज्वाइनिंग मिल सकती है। तो बहुत अच्छी खबर है जिनकी ज्वाइनिंग हुई है या जिनके नाम पेंडिंग में है या वेटिंग लिस्ट में है। तो जो अगला क्वेश्चन था कि आपकी ज्वाइनिंग कब तक होगी, तो इसका जवाब तो मैंने दे ही दिया है। तो बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन थे कि अपनी जॉब इसके लिए छोड़े या नहीं छोड़े। बहुत सारे लोग बहुत अच्छी अच्छी पोस्ट पे हैं, पंद्रह या बीस हज़ार पे, लेकिन वो कह रहे हैं कि जो ये प्राइवेट सेक्टर है ये आधा गवर्नमेंट है, तो अर्ध सरकारी कह सकते हैं जो ये एनजीओ वाला वर्क है। तो इसलिए बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि क्या हम इसको छोड़ सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग उत्तराखंड से बाहर है और उनका यही क्वेश्चन है कि उत्तराखंड में जॉब करने का मौका मिलेगा तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और बहुत सारे लोग यूट्यूबरों ने ये भी कहा है कि इसका पे स्केल बीस हज़ार से ज़्यादा जा सकता है, जो <clears throat> सबसे नीचे वाली पोस्ट थी मल्टीपल टास्किंग स्टाफ की जो इसमें भर्ती आई थी, इसके लिए लोगों ने कहा है कि बीस हज़ार से ज़्यादा इसका पे मिलेगा, तो इसलिए लोग छोड़ने के लिए तैयार हैं। पर इसमें एक चीज़ कह दूं कि जो इसकी भर्ती है और जो इसकी पोस्टिंग है, आपको बस दो साल के लिए आपके डिस्ट्रिक्ट या राज्य में रखेगी, उसके बाद कहीं बाहर भी आपको जाना पड़ सकता है या कंफर्म है, क्योंकि उन्होंने अपने उसमें साफ-साफ लिखा है कि दो साल बाद आपको हम कहीं भी भेज सकते हैं, कर्नाटक, केरल या वहाँ के बंदों को यहाँ भेज सकते हैं। अभी तो ये तीन डिस्ट्रिक्ट में, तीन राज्यों में काम कर रही है, तीन स्टेट में काम कर रही है। आई थिंक तीन, हरियाणा, पंजाब और उत्तराखंड में इसकी जो वैकेंसी थी वो आई थी। तो आई थिंक जब भी अगली बार आए तो कहीं बाहर भी आए तो आप ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि आपको सिर्फ दो ही साल वहाँ रहना है, उसके बाद आपको कहीं और भी मिल सकता है या आपके मन मुताबिक भी आपको मिल सकता है इसी राज्य में, उत्तराखंड में या पंजाब में, जहाँ से भी आप अप्लाई कर रहे हैं। तो जो इसका अगला क्वेश्चन था कि फिर से इसकी भर्ती कब निकलेगी, तो यही कहना है कि इसकी भर्ती तो जिन राज्यों में निकल चुकी है उन राज्यों में तो मुश्किल ही निकलेगी, अब किसी और राज्य में निकल सकती हैं। तो इसके लिए आप बने रहिए नोटिफिकेशन के साथ, जल्दी किसी भी राज्य में आती है तो जल्दी आपको, आप सभी को अपडेट कर दिया जाएगा। तो जो इसकी अगली क्वेश्चन है कि <clears throat> हाँ, अगला जो क्वेश्चन है कि वो पेंडिंग वालों के लिए है। पेंडिंग वाले कह रहे हैं कि हमारा नाम कब आएगा। तो अभी तो फ़िलहाल ये क्वेश्चन है कि इसकी जो वेबसाइट है ये कब चालू होगी। तो आई थिंक इनका भी जवाब कल ही मिलेगा, क्योंकि इसकी जो साइट है कल ही ओपन होने वाली है। तो जब 10 बजे ओपन हो जाएगी तो उसके बाद ये शायद कोई नोटिस जारी करे पेंडिंग वालों के लिए। कल मेरे ख्याल से नाम देखने को मिल सकता है। तो जैसे आप सभी के नाम आएंगे तो आप सभी कमेंट ज़रूर करना मेरे पे कि हमने ये वीडियो देखी थी और हमारा नाम आ चुका है। तो जो अगला है कि वेटिंग लिस्ट वालों का क्या होगा। वेटिंग लिस्ट वालों के लिए तो बहुत ज़्यादा खुशखबरी है, क्योंकि उनके नाम आने वाले हैं जल्द ही। जैसे कि बहुत सारे यूट्यूबरों ने कहा था पाँच जनवरी तक, तो आई थिंक पाँच जनवरी तक आ जाएंगे। तो आप सभी इंतज़ार करिए और लगातार नज़रें बनाइए। और अभी मत देखिए, कल दस बजे के बाद आप वेबसाइट पे देख सकते हैं। मैं इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और जो अगला क्वेश्चन है, नौवां क्वेश्चन, तो बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि जो हमारी मेल आईडी है, मेल आईडी हमने मेल करा था कि हमारा नाम पेंडिंग में है, तो वो पेंडिंग में होने की वजह क्या है। बहुत सारे लोगों को पता नहीं चला है और बहुत सारे लोगों को पता है कि उन्होंने तीन या चार पोस्ट के लिए अप्लाई करा है, इसके लिए उनका नाम पेंडिंग में है। तो जिनके नाम पेंडिंग में है और उन्होंने मेल करे हैं तो मेल पे कोई रिप्लाई नहीं आया। आई थिंक जो इसकी, जो इसके कार्यकर्ता हैं या जो अभी एनजीओ में वर्क कर रहे हैं, तो बहुत कम टीम है और लगभग से दस हज़ार के लिए इस पर अप्लाई लोगों ने करा था और बाकी लोगों ने भी करा था जिनका नाम नहीं आया था। तो आई थिंक बहुत सारी जब मेले जाते हैं तो उनके रिप्लाई करने में टाइम लग जाता है या बहुत सारे कारण होते हैं जिस वजह से इनका रिप्लाई नहीं आया। आई थिंक जिन्होंने मेल करा होगा उसके एक्सेप्ट करके इन्होंने रिप्लाई ना करके वहाँ सही कर दे, ये इसका सही जवाब है आई थिंक मेरे हिसाब से, क्योंकि इतना बड़ा एनजीओ है, कब तक आप रिप्लाई करोगे तो फिर आप फिर उनको कुछ लिखोगे वो कुछ लिखेंगे, तो इसलिए जिनका वो उनको एक्सेप्ट करना होगा वो कर लेंगे। तो ये इसके बारे में कहना है। साथियों, इसमें लास्ट क्वेश्चन है कि जिनका नाम गलत है या डेट ऑफ बर्थ गलत है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो गलत हैं, जैसे किसी ने मार्क्स भी गलत डाले हुए, तो वो कह रहे हैं कि हम सही कैसे करें। तो उसका एक ही ऑप्शन है कि आप उनको मेल करिए और मेल करने के बाद जो भी आपका रिप्लाई आता है, आई थिंक अगर आपके मार्क्स गलत हैं तो उसमें बहुत बड़ी ये मिस्टेक मानी जा सकती है और शायद सही भी ना हो, तो इसके लिए आप दूसरी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं किसी और चीज़ के लिए। तो कैसे लगी आप सबको ये वीडियो ज़रूर बताएं मुझे। इस ये स्पेशल वीडियो आप सभी के लिए मैं बनाना चाहता था बहुत दिनों से, पर आज सोचा कि आज दो तारीख को, क्योंकि एक तारीख को सारे व्यस्त रहते हैं, तो इसके लिए बने रहिए मेरे साथ। और कैसी ये आप सभी को वीडियो लगी है ज़रूर बताइए मुझे। जय हिंद, जय भारत।